कक्ष्या प्रवेशिका काव्यकों मुदी द्वितियो भागन अध्यवयं दश्बह पाठ है हिरन्यक ताम्रचूड कथा एसा कथा पंच तंत्रस्य मित्र संप्राप्ति नामक तंत्रात उद्रतो अस्ति अश्या कथा या लेख कह अस्ति पंडित विश्णु सर्म। हिरन्यक ताम्रचूड कथा अत्र वयं अध्य एकम गध्यांसम पठामां सर्वेशाप्त्राह ध्यानेने स्रणवंतू पश्यंतूस्च पठामां अथ तत्स्रुत्वा भैत्रस्त मना स्ताम्रचूड तमुवाचे भोभगवान मैवं वद नद्वत्समु अन्यो मम् सूहरत कस्चीत अस्ति परम् तत्स्रुयतां गोश्टी से थिल्ले कारणं। इश्य दुरात्मा मूशक है प्रोन्नत इस्ताने ध्रत्मपी विख्षापात्रम उत्लुत्यारो हती विख्षावसेसंच भक्षियती तन्मूशक प्राशार्थम मेतेन वंसेन विख्षापात्रम मुहुर मुहुस्ताड्यामी। व्रस्पिगा है नूनम निधान अश्यो परी तस्य बिलम। निधानोश्मना निश्चितं प्रकुर्दती अशव। एवं प्रकारेण अश्य गध्यां सस्यो वयम वाचनम कृत्वन्त है अनंतरम। अश्य गध्यां सस्यो प्रसंग है किमस्ति यत अस्मिन गध्यां से हिरन्यक ताम्रचूड कताया। ताम्रचूड है व्रस्पिगम कत्यति अग्रे वयम व्याख्या कुर्म है अश्य गध्यां सस्यो प्रस्यन्तु। व्याख्या किम भवती एक-एक सब्दश्य परियाय पदम लेखनम तेव व्याख्या। व्याख्या मध्ये सरल सब्देशु तस्य सब्दस्य भाव ग्रहणं वयम करतुम सक्नुमा पश्यन्तु। अथ अनंतरम तत्सृत्वा व्रस्पिक भ्रस्चना वाचं आग कराने। अत्र व्रस्पिक भ्रस्चना कृतम आसीत अत्र यत हेताम्रचूड भवान अति गर्वितो अति अहमकारी अत है। मम अतितीम नासत करोती। अनंतरम सह प्रस्पिकस्य वचनम सुरुत्वा एवं परकारेणे। ताम्रचूड वदती यत भयत्रस्थ मना ताम्रचूड कथम वदती भयत्रस्थ मना भयात पिडित चित्थ। ताम्रचूड है एतन नाम कह सन्यासी। तम्रचूड वदती आहे। किमवाचे इती अग्रे वयम जानीमा भोवगवन। हे स्वामिना मा एवं वद। मा एवं वद। इत्थम ना कथिये। एवं परकारेण ना वद। त्वत्समा भवाद्रिशह अन्यह अपरह मम मे सूरद मित्रम कस्चिद्न अस्ति अर्थात कोपिनास्ति पराम किन्तु गोष्टी शेथिल्ले कारणम अर्थात धर्मचर्चायाम व्यवधानस्य हेतू कारणम किमासी तत्र धर्मचर्चायाम व्यवधानस्य हेतू तत स्रूयताम, तत तावत स्रूयताम, स्रवनिय, किम कारण मासी तत्र? एशह दुरात्मा, मूश कह, एशह दुरात्मा मूश कह, एशह इत्युक्ते अयम, दुरात्मा दुष्ट, मूश कह, आखू, प्रोन्नत इस्थाने उच्च प्रदेशी, दुरात्म अपी, इस्थापितम अपी, भिक्षा पात्रम, भिक्षा, कृति, पात्रम, जोली, वेम पठित बनता है, जोली ती, वदामा है, उत्पलुत्य, उत्पन्नेन, आरोहती, उदगच्च ती, अत्रवयम पश्याम, भिक्षा पात्रम, उत्पलुत्य, आरोहती, उदगच्च ती, आरोहनम करोती ती, अत्रवयम पश्याम, भिक्षा पात्रम, उत्पलुत्य, आरोहती, अगरे, भिक्षावसे समच, भक्षयती, एवँ किम करोती? शह भिक्ष्या वसे सम्च अवसिष्टम भिक्ष्या नम्च भक्षयती खादती शह मुसक बिक्ष्या पात्रम भिक्ष्या भाजनम मुहर्मु पोनह पुन्यन ताडियामी वादियामी अर्था तन्मुष्यक त्रासार्थम एतेन मंसेन भिक्ष्या पात्रम मुहर्मु पोनह पुनह वादियामी अग्डे व्रस्पिग है किम बदती व्रस्पिग आहे नूनम निधानश्यो परी तस्य बिलं अर्थाथ सहा ब्रस्पिग अथिती सन्याशी आहे उवाच्छ कि नूनम निश्चेन निधानस्यो उपरी निधानस्यो अर्थाथ भूमिस्तह धनस्यो भूमि उपरी यह धनास्ती तद उपरी तस्यो बिलं अर्थाथ मूस कस्या भूम भूम अस्ती गरते आवास इस्थानमस्ती कुत्र निधानस्यो परी भूमिस्तह धनस्यो उपरी तस्यो बिलं अस्ती अतह निधानो स्मना निधान किम भवती भूमिस्त धनमस्त भवती उष्मना तद उष्मना अर्था प्रभाविन निष्चितम प्रकुर्दति असव निष्चितम अर्था निष्चित रूपिन असव प्रकुर्दति असव मुशिक है प्रकुर्दति उत्पतति वारं वारं उत्पतति वेवं बदती सह अस्मिन गद्ध्याम से व्याक्रण सब्दाह स्वंति तेशाम अपि वयं चर्चाम कुर्म शमाशे एकह सब्दास्ति ही भयत्रस्त मना अस्य पदे समाशह अस्ती भयात्रस्तम भयत्रस्तम तच्य मनह यस्यसह भयत्रस्त मना अत्र अन्य पदप्रधानू अस्ती अतह बहू खुरी ही समाशोस्ति भयत्रस्त मना कह ताम्रचूड अता है अत्र बहुप्रिः गोष्टी से थिल्ले कारणम अत्र सितिलस्य भावः से थिल्ले आम से थिल्ले कारणम गोष्टी से थिल्ले कारणम अत्र सश्टी सब्तमी तत्पुरुष्यमाशो अस्ति अग्रे वयम संधिकारियम अपिकर्टुम् शक्यते अत्र अस्मिन गध्याम से वयम पश्यामाः एकम पदमस्ति मेवम् माधन एवम अत्र आकारस्य अनंतरम ए अच्य अस्ति अधा उभयम् इस्ताने अई इति व्रद्धि भवति मैवम एवम् अग्रिम हैं शब्द अस्ति निधानस्यो परी निधानस्य उपरी अस्मिन पदे गुण हैं अकारानंतरम उकारह गुणय ओकारे कृते निधानस्यो परी इति शब्द हैं भवति पुना हैं त्राश अर्थम् त्राश धन अर्थम् अत्र सरलं एव अकारानंतरम अकारह आगच्छती चेत तरही आकारह इति दिर्घ संधी भवति अकासवणि दिर्घ इति सुत्रयन् प्रेकूर्दते असव अत्र पुर्वरूपम अस्ति प्रकर्ति प्रत्य मध्य भयम् सब्दस्ति भयम् भीधातु भीत्राधानं भेतु भीधातो अच्प्रत्य भयम् इति शब्द हैं त्रस्तम् त्रस्दातो तप्रत्य त्रस्तम् इति निधानं अत्र नी उप्षर्ग अस्ति धाधातो लुट्प्रत्य निधानं त्रस्तम् इति शब्दम् निर्मितम् अस्ति गृत्म् ग्रयधातो तप्रत्य अह गृत्म् इति निष्चितम् निष्प्षर्गरस्ति चीधातो तप्रत्य निष्चितम् इति निष्चितम् इति निष्चितम् इति निष्चितम् इति निष्चितम् इति निष्चितम् अनंतरम अश्याह कथाया स्लोकम्मेकम आयाती तदपी वयम जानीमा यत स्लोकमस्ती उस्मापिवित्त जुव्रधिम् तेजुनयती देहिनाम किम्पुनास्तस्य संभोगस्त्याग कर्म समन्वितः पुना है एक वरम उस्मापिवित्त जुव्रधिम् तेजुनयती देहिनाम किम्पुनास्तस्य संभोगस्त्याग कर्म समन्वितः अयम स्लोक है अनुष्टुप छंदे निर्मितम, अस्मिन स्लो के उश्मना अर्थात वित्त जाह उश्मना किम प्रभावभोती, तस्य वर्णनम प्रसंगह किम भवती, किम भवित्त अत्र, यत दानादि सूहु प्रयुक्तम धनम प्राणिनाम प्रभावं वर्दयती, एव इती ग्रहंत कारह आह, पंडित विष्णु श्रमा अत्र, अस्मिन पद्धी, प्राणिनाम प्रभावं वर्दयती, कथम इती अत्र, वर्दयती, वर्णितमस्ति, प्रथमतह वयं पद्ध्यस्य पदच्छेदह कुरुमह, उश्मा अपी, वित्त जह, व्रद्धीम तेजह नयती देहिना, किम्पुनह सकारश्य विष्णु, तश्य संभोगह, धन त्यागह, अत्रापी, विशर्ग संधिरस्ति, शंभोगह, त्याग, कर्मसमन्वितह, एवं प्रकारेण, शब्दानाम, पदानाम, विच्छेद, कृतम, अस्मान, तदनंतरं, पदानाम, संयोजनम, अर्थ ज्यानायक, वयं, अनवयह, कृतम, कथमिती, पश्यतु, विद्धजह, दृतियं पदमस्ति, विद्धजह, उश्मापी, देहिनाम, तेजह, व्रद्धिम, नयती, नयती, क्रिया, अन्तियागचति, तस्यो, त्याग कर्म समन्वितह, संभोगह, किम्पुनाह, एवं, स्लोकस्य, अनवयह, आगत्वां, तुनाह, अस्यो, स्लोकस्य, कह, भावस्ति, किती, वयं, जानी मैं, व्याक्य, मध्य, यतव, वित्यजह, उस्मापी, देहिनाम, तेजह, व्रद्धिम, नयती, वित्यजह, अर्था, धनात जातह, उस्मापी, उत्तापः, अपि, देहिनाम, प्राणिनाम, तेजह, अर्था, प्रभावं, व्रद्धिम, नयती, व्रद्धिम प्रापयति वर्धति वा अर्थाग धनाग उत्ताप है प्राणि नाम प्रभावं व्रद्धिम करो दि तस्य तस्य कस्य धनस्य त्याग कर्म समन्वितह संभोग है त्याग कर्म समन्वितह अर्थाद दानाद व्यापारेन युक्तह संभोग है संभोग है शाथ किम पुना है तस्य विशिय किम वक्तव्यम अर्थाद तेज व्रद्धिम नयतियेव यतो ही तस्य धनस्य दानाद व्यापारेन संभोग है करनिय एवं अस्य श्लोक अस्य व्याख्या अर्थाद गिन्यानाई अस्ति अस्मिन स्लोके केचन पदानी अस्ति तेशाम भ्याक्रण दृष्टिया में परिशीलनम कुर्म हैं वित्य जह वित्य जह इति पदम् एकमस्ति वित्य जह वित्ताथ जायति जात है वा वित्य जह वित्य अयम पदdirect वित्तात जायते जाता है वह अत्र उपपद समाश उष्मापी उष्मा धन अपी अत्र आकार उष्मा अत्र अन्ते आकारास्ति अनंतरम अकारह उभयो मिलित्वा आकारह इती दीर्ग संधी अत्र भवती पुनस्तस्या पुनहा धना तस्या पुनस्तस्या अत्र विसर्ग संधीरस्ति व्रद्धीम व्रद्धातू क्तिन प्रतिय अमी क्रते व्रद्धीम इती पदम निश्पन्नम भवती संभोग है अस्मिन पदे अस्मिन सब्दे क्यम अस्ती सम उप्षर्ग अस्ती भुजदातो घंप्रतिय संभोग है इती त्याग है त्यजदातो घंप्रतिय त्याग है इती एवं प्रकारिण व्याक्रणम अस्ती अस्य स्लोक अस्य एक वारं पुनस्य वयं सम्स्कृति सरलार्थम जानी में तम यदा धनम पार्श्वे भवती तस्य जनस्य प्रभाव लोक के द्रिश्यती किन्तु दानादी पूर्वकं धनम उप भुज्यती तदा अवस्यमेव मानह प्रभावश्य वर्धतेव अतह त्याग पूर्वकं भोगह करणिय एवं अस्य गध्याम सस्य विशिये उक्तम हिंद्याम अपी वक्तुम सक्यते यदा जब धन पास में होता है उस व्यक्ति का प्रभाव पूरे संसार में देखा जाता है किन्तु दान आदी पूर्वक धन का उप्योग ये दिक्या जाता है तो अवस्य ही सम्मान और प्रभाव बढ़ता ही है अतह त्याग पूर्वक भूग करना चाहिए एवं असमिन स्लोके अनुष्टुक नामना चंदस्ति नमोनमा अग्रिमायाम कक्षयाम पुनर मिलामा है जयतु भार्तम जयतु संस्कृतम झाल